तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे पास जो पार्टिकुलर्स हैं उनको बार बार रिपीट किया गया है और उसके सामने उसकी कॉस्ट दी गई है। अब हमें किस तरीके से डेटा को रिट्रीव करना है, यहाँ पे हमारे पास एक टेबल है और इसमें जो पार्टिकुलर्स है उसको एक पार्टिकुलर को हमने एक ही बार रखा है और यहाँ पे जो रेंज में उसकी टोटल कॉस्ट यहाँ पे हमें रिट्रीव होना चाहिए। तो हम इसके लिए क्या करेंगे, sum if function का यूज करेंगे। तो इक्वल टू का साइन इंसर्ट करना है और उसके बाद sum if function को इंसर्ट करना है। इसके बाद हमें क्या करना है, रेंज को सिलेक्ट करना है। हमने रेंज को सिलेक्ट किया, रेंज को कांस्टेंट करने के लिए, फिक्स करने के लिए हम वन टाइम एफ फोर की प्रेस करेंगे। उसके बाद कॉमा और उसके बाद हमें क्राइटेरिया सिलेक्ट करना है कि किस क्राइटेरिया को मैच करते हुए वो यहाँ पे फंक्शन टोटल यहाँ पे रिटर्न करेगा। तो ये जो हमारा क्राइटेरिया सेल रहेगी वो ये रहेगी, सेल को हम सिलेक्ट करते हैं। उसके बाद कॉमा और जो सम रेंज है फिर हमें मेन डेटाबेस में जाके सम रेंज को सिलेक्ट करना है और सम रेंज को सिलेक्ट करने के बाद हम फिर से वन टाइम एफ फोर की प्रेस करेंगे। यहाँ पर आपको रेंज को फिक्स करना बिल्कुल नहीं भूलना है, अदरवाइज़ क्या होगा कि जो अगर आप रेंज को फिक्स नहीं करेंगे तो जैसे आप function up to down drag करेंगे रेंज है वो बदलती जाएगी और आपको जो वैल्यूज़ हैं वो नहीं मिल पाएंगी। तो यहाँ पे आपको दोनों ही बार जब आप रेंज सेलेक्ट करते हैं तो उसको फिक्स करना है, लेकिन जब आप क्राइटेरिया सेलेक्ट करते हैं तो उसमें आपको कुछ भी नहीं करना है। और उसके बाद हम ब्रैकेट को क्लोज कर देंगे। आप देख सकते हैं कि हमें एफ जी डब्ल्यू एस के अगेंस्ट में जितनी भी टोटल वैल्यूज़ हैं यहाँ से वो मिल चुकी है। और इसके बाद हम क्या करते हैं, सभी सेल्स में फंक्शन को अप्लाई कर देते हैं और इसके बाद हम टोटलिंग कर देते हैं। तो आप देख सकते हैं कि हमारे पास जो यहाँ पर टोटल वैल्यू थी three four zero nine double one, three four zero nine double one.